आज मैं आप लोग के साथ हलवा बनाने का एकदम नया और आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ। और जब आप इस तरीके से हलवा बनाएंगे तो वो दानेदार भी बनेगा और स्वाद बहुत ही ज़्यादा अलग आएगा। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. चलिए स्टार्ट करते हैं सूजी का हलवा बनाना, जिसके लिए हमने एक बाउल ले लिया है और इसमें हम एक कप सूजी ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमें इसी कप से नापकर बाकी सारी चीज़ें भी इसमें ऐड करनी है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने रूम टेम्परेचर का दूध लिया है और इसको हम इस सूजी में मिला लेंगे। तो आज इस हलवे को हम सूजी और दूध के साथ तैयार करने वाले हैं। साथ ही इसमें डाल देंगे पाँच से छः धागे केसर के और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे ताकि जो सूजी है वो फूल जाए और इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। सिर्फ 10 मिनट में ही ये सूजी फूल जाएगी क्योंकि हमने दूध को रूम टेम्परेचर का लिया है। अगर आप ठंडा दूध लेंगे तो सूजी को फूलने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। चलिए इसको रख देते हैं और देखिए 10 मिनट हो गए हैं, सूजी अच्छे से फूल चुकी है और मैंने इसे सिर्फ 10 मिनट के लिए ही सोक करा था। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर, जिसके लिए गैस पर एक पैन रख लिया है और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी और इसमें हम सबसे पहले रोस्ट करेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पे मैं काजू और बादाम का यूज़ कर रही हूँ, जिसको मैंने बीच में से कट कर लिया है। बिल्कुल बारीक बारीक नहीं काटा है, बस बीच में से दो टुकड़े करे हैं। और इनको जब हम रोस्ट कर कर हलवे में ऐड करेंगे ना, तो जो हलवे का फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा और नट्स भी क्रंची लगेंगे। आप चाहें तो आप इन्हें बिना रोस्ट करे भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पर थोड़ा सा इन्हें रोस्ट कर रही हूँ। और देखिए बस थोड़ा सा ही हमें रोस्ट करना है, वरना ये जल भी सकते हैं। तो नट्स तैयार हैं, इन्हें साइड रख देते हैं और इसी घी में हम ऐड कर लेते हैं तीन चम्मच देसी घी। फ्रेंड्स, इस हलवे को बनाने के लिए हमें घी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा कर कर ऐड करना है। और अब इसमें हम जो हमने सूजी भिगो के रखी थी उसको डाल देंगे। जब आप इस तरीके से सूजी का हलवा बनाएंगे ना, तो खाने में आपको वो एकदम दाल के हलवे जैसा स्वाद देगा। मतलब लगेगा ही नहीं कि आप सूजी का हलवा खा रहे हैं। देखिए, हमें इसे इस तरीके से प्रेस करते हुए मिक्स करना है। अभी आपको लग रहा होगा कि इसकी गांठें बन गई हैं, पर ऐसा नहीं है। जैसे जैसे आप इसको मिक्स करते जाएंगे ना, आप बस ये देख लीजिए मैं इसे किस तरीके से तोड़ते हुए मिक्स कर रही हूँ। अगर आप स्पैचुला से नहीं करना चाहते तो आप इस तरीके की सर्विंग स्पून ले लीजिए, जो गोल चम्मच होती है ना बड़ी, और उसके बैक साइड से इसको प्रेस करते हुए मिक्स करिए। इस तरीके से हलवा दानेदार बनेगा और ये हलवा बनाने की बहुत ही अच्छी ट्रिक है।
देखिए, हलवे को चलाते हुए मुझे दस मिनट हो गए हैं और अब आप देख सकते हैं कि ये कितना दानेदार हो गया है। इसी तरीके से हमें इसे भूनते रहना है। अब हम इसमें वापस से थोड़ा सा देसी घी ऐड कर लेते हैं। मैंने आपसे कहा था ना, हमें एक साथ ज़्यादा घी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा कर कर ऐड करना है। जैसे जैसे आप इसमें घी ऐड करते जाएंगे ये अच्छे से भुनता रहेगा और इसका कलर भी बहुत प्यारा आ जाएगा। यहाँ देखिए, मैंने इसमें तीन चम्मच घी ऐड कर लिया था वापस से और अब हम इसे फिर से भून लेंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पर इसमें एक चम्मच बेसन भी डाल सकते हैं, पर आज मैं इसे बिना बेसन का बना रही हूँ। फिर से इसमें बचा हुआ घी भी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने टोटल उतना ही घी लिया है जितना मैंने इसमें सूजी और दूध का यूज़ करा था। सभी चीज़ें हम उसी कटोरी से माप कर या कप से माप कर ले रहे हैं। और सूजी में बबल्स आने का मतलब है कि इसमें और घी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये है आज की सेकंड टिप। चलिए अब इसको वापस से भून लेते हैं। चलिए इसे भूनते हुए काफ़ी समय हो गया है और आप अब नोटिस करेंगे कि सूजी भून चुकी है। जैसे ही मैं उठा रही हूँ ना, तो देखिए सूजी के दाने भुन गए हैं। और अब बारी है इसमें पानी ऐड करने की। तो यहाँ पे मैं तीन कटोरी पानी का यूज़ कर रही हूँ। मतलब जिस कप से नाप के हमने सूजी, दूध और घी लिया है, उसी कप से नाप कर हम इसमें तीन कप पानी ऐड करेंगे। और जैसे जैसे हम इसे चलाएंगे ना, आप नोटिस करेंगे सूजी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगी और ऊपर थोड़ा सा घी रह जाएगा। तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि घी हमने ज़्यादा डाल दिया है, क्योंकि इस हलवे में अगर आप घी कम डालेंगे तो हलवा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा और ना ही खाने में स्वाद अच्छा आएगा। पर देखते देखते ये घी भी सूजी एब्जॉर्ब कर लेगी। और ये देखिए, सूजी ने सारा घी और पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और ये बहुत अच्छे से फूल चुकी है। तो अब बारी है इसमें मीठा ऐड करने की। तो दोस्तों, मीठा आप कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं। यहाँ पे मैंने उसी कटोरी से नाप कर पिसी हुई चीनी का यूज़ करा है। आप चाहें तो आप इसमें साबुत चीनी भी डाल सकते हैं, पर मेरे पास पिसी हुई थी तो मैंने इसमें वही डाल दी है। और मैं इस हलवे को थोड़ा कम मीठे का बना रही हूँ, इसलिए मैंने एक कप चीनी डाली है। पर अगर आप इसे थोड़ा ज़्यादा मीठा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें चीनी की क्वांटिटी डेढ़ कप रखिएगा। देखिए, चीनी इसमें घुल गई है और घी वापस से अलग होना शुरू हो गया है। इसको थोड़ा सा और मिक्स कर लेते हैं। और अब बारी है इसमें इलायची पाउडर ऐड करने की। तो देखिए, मैंने थोड़ा सा इसमें इलायची पाउडर ऐड कर दिया है। मुझे कम लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा और इलायची पाउडर डाला है। और यहाँ पे मैं बिल्कुल चुटकी भर रेड फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप नहीं चाहते तो आप इसे बिल्कुल पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं, ये एकदम ऑप्शनल है, पर मैंने थोड़ा सा फूड कलर यूज़ करा है। और अब वापस से प्रेस करते हुए इसे हम दो से तीन मिनट और मिक्स कर लेंगे।
आप देख पा रहे होंगे हलवा एकदम दानेदार बना है और अब बारी है इसको सर्व करने की। तो बहुत ही जल्दी, बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम डिफरेंट तरीके का ये हलवा बनकर तैयार होता है। आप इस हलवे को किसी को भी सर्व करेंगे ना तो वो पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने इसे सूजी से तैयार करा है। तो इस अष्टमी आप माता रानी को इस हलवे का भोग लगा सकते हैं या फिर वैसे भी आप इस हलवे को बनाकर खा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ देखिए इसे गार्निश कर लेते हैं जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट कर कर रखे हुए थे और देखिए कितना टेम्पटिंग और टेस्टी हलवा लग रहा है। तो है ना मज़ेदार रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आप लोग मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. Normal सूजी का हलवा तो आपने काफ़ी बार बनाया होगा, पर एक बार इस सूजी और दूध के हलवे को ज़रूर ट्राई करिएगा। मुझे पूरा यकीन है आपको बहुत पसंद आएगा। और वैसे मैंने आप लोगों के साथ अपने चैनल पर आटे के हलवे की और बेसन के हलवे की रेसिपी को भी शेयर करा हुआ है, तो आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और मज़ेदार और टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को thank you कि आपने इन रेसिपीज़ को इतना पसंद किया। आप सभी को जय माता दी और आपके जय माता दी कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। Bye bye.